Hello my dear friends, a very warm welcome to our series of current affair cut short. दोस्तों इस सीरीज में हम लोग आपके लिए प्रीलिम्स 2021 के हिसाब से जो भी बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सारी चीज़ें लेके आए हैं और इसमें स्टैटिक प्लस आपका जो करंट अफेयर का कॉन्टेक्स्ट है वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो एक बहुत होलिस्टिक सीरीज बनेगी और इसके अलावा आप इस इन सारे मतलब जो पीपीटीज में जो आपको नॉलेज मिलेगा इसको आप मेंस में भी कोट कर सकते हैं और साथ साथ इंटरव्यू पर्सपेक्टिव से भी एक बार के लिए देख सकते हैं। ठीक है, तो आप हमसे जुड़ने के लिए हमारा telegram आईडी है at the rate D Prakash zero three, ये मेरी पर्सनल आईडी है। इसके अलावा हमने एक ग्रुप भी बनाया है at the rate prep shiksha underscore success, तो प्लीज़ आप इस पर जरूर जरूर जुड़िए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये सारे लिंक्स मिल जाएंगे। मेरी ईमेल आईडी भी है d dot prakash at the rate prepshiksha dot com. तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज artificial intelligence. और दोस्तों जैसा कि सीरीज में हमेशा से होता रहा है, है ना, artificial intelligence पे एक सबसे पहले हम सवाल देखेंगे जो कि प्रीलिम्स ओरिएंटेड होगा। दोस्तों आज का जो सवाल है ये मैंने स्पेसिफिकली उठाया है 2020 के पेपर से, ठीक है, एज इट इज क्वेश्चन ही मैंने कॉपी कर लिया, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। ठीक है, एक और चीज मैं बता दूं आपको कि 2020 में एक बहुत अजीब सा ट्रेंड देखा गया था साइंस एंड टेक में। नियर अबाउट 11 और 12 क्वेश्चन में से 7 क्वेश्चन के आंसर डी थे। ठीक है, तो स्पेसिफिकली अगर मैं आपको सजेस्ट करना चाहूं तो मैं ये कहूंगा कि जहां भी एप्लीकेशन की बात आए, ठीक है, साइंस एंड टेक में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, एप्लीकेशन। ठीक है, तो ध्यान रखना जहां भी एप्लीकेशन की बात है, इन जनरल बोल रहा हूं 80% केसेस में, नॉट ऑलवेज, क्योंकि इसके पहले का अगर पैटर्न देखेंगे तो 2019 में जस्ट अपोजिट था, वहां पे अगर आप सब में D D D D mark करके आते तो आपके आंसर क्या हो जाते, निगेटिव में चले जाते। ठीक है, तो जस्ट मैं बोल रहा हूं कि 70 टू 80% केसेस में अगर आप मैं बोलूं तो आपका जो आंसर अगर एप्लीकेशन बेस्ड पूछा गया है, क्या चीज पूछा गया है, एप्लीकेशन बेस्ड पूछा गया है क्वेश्चन कि ये कहां कहां अप्लाई होता है, तो इन जनरल बोल रहा हूं डी या ऑल ऑफ द अबव उसका आंसर होगा। प्लीज ये ध्यान रखिएगा, ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक की मैं दे रहा हूं कि अगर आपको नहीं भी समझ में आता है तो कोशिश करके आप अटेम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, तो प्लीज इस चीज का जरूर ध्यान रखना। चलो एक बार सवाल पढ़ देते हैं आपकी सहूलियत के लिए। With the present state of development, artificial intelligence can effectively do which of the following? First, bring down electricity consumption in industrial units. Second, create meaningful short stories and songs. Third, disease diagnosis, text to speech converse, uh, conversion, wireless transmission of electrical energy. ठीक है, तो फर्स्ट टाइम अगर आप इस सवाल को देखोगे तो आपको समझ में आएगा या आपको ऐसा फीलिंग आ सकती है कि ये जो wireless transmission of electric इलेक्ट्रिकल एनर्जी है ये नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये तो आपकी वायरलेस चार्जिंग जैसा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों का आपको नेग्लेक्ट करके AI का यूज़ हर जगह पे हो सकता है, ये समझना जरूरी है। आप कोई भी स्फेयर बोलिए, वहाँ पे ऑप्टिमाइज करने के नाम पे हम बहुत आराम से Artificial Intelligence को, machine learning को या इसके किसी न किसी कंपोनेंट को जरूर लगा सकते हैं, ठीक है। सेंसर जो आज की डेट में हम यूज़ कर रहे हैं ये भी कहीं ना कहीं Artificial Intelligence से जुड़ा हुआ है। आज की डेट में प्लांट ग्रोथ तक में आपका Artificial Intelligence लगाया जा रहा है, ठीक है। तो चलिए, आई होप कि आपको इसका आंसर पता है, ठीक है। स्टॉप कीजिए यही लेक्चर यहीं पे, ठीक है, थोड़ी देर के लिए पॉज कीजिए, ठीक है, और कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और अब हम देखते हैं कि AI क्यों न्यूज़ में है, ठीक है, इंपॉर्टेंस क्या है और क्यों न्यूज़ में है, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले तो इंडिया और यूएस ने मिलकर के एक ज्वाइंट स्कीम लॉन्च की है, एक ज्वाइंट कमेटी बनाई है, एक तरह से कह लो, जो कि फोरम बनाया है, जो कि आपका Artificial Intelligence पे काम करेगा, ठीक है। तो उस फोरम का नाम क्या है? Indo US science and technology forum, ठीक है, Indo US science and technology forum, जिसको हम एब्रीविएट करें तो that will become I U S S T F, ठीक है, I U S S T F बन जाता है, ठीक है। तो ध्यान दो यहाँ पे, recently US India artificial intelligence USIAI is launched, ठीक है, क्या लॉन्च हुआ है? US India artificial intelligence USIAI is launched for working in field of artificial intelligence. It is a initiative of IUSSTF। IUSSTF, I hope so आपको समझ में आ रहा है क्या चीज़ है, ठीक है। बहुत लंबे लंबे नाम है दोस्तों, ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, अब देखो, ये जो आपका यूएस इंडिया Artificial Intelligence है, ये क्या काम करेगा? पहली चीज, एक प्लेटफॉर्म देगा। क्या करेगा? प्लेटफॉर्म देगा to discuss opportunities, challenges, barriers for bilateral AI R and D collaboration, enable. देखो क्या क्या करेगा, पहले तो अपॉर्चुनिटीज बताएगा, चैलेंजेस बताएगा और बैरियर बताएगा। बायलैटरल यूएस और इंडिया दोनों ही दोनों आर AI में किस किस फील्ड में आर एन डी कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो आपका है AI Innovation पे भी ये बात करता है। किस पे बात करता है? AI Innovation पे, ठीक है, AI Innovation पे भी इनेबल करता है। Share ideas for developing an AI workforce and recommend modes and mechanism for catalysing partnership. दोस्तों सारे के सारे बहुत ज्यादा जनरलाइज्ड हैं, no need to mug up. अगर आप मेंस के पर्सपेक्टिव से रटना चाहते हो तो बेझिझक रटो, बहुत अच्छा आपके लिए मतलब वो चीज पड़ेगा। बट स्टिल आप देखोगे अभी आगे मैं जैसे डेटा सब्सटैंशिएट करूंगा, आप वहां से बहुत जेनरिक तौर से खुद से निकाल सकते हो सारी चीजें। फॉर एग्जांपल देखो, इसमें AI वर्कफोर्स की बात किया है और मैं अभी थोड़ी देर बाद बताऊंगा कि AI को फुल्ली हार्नेस करने के लिए इंडिया में सबसे बड़ा चैलेंज ही यही है कि हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स अप्रोप्रिएट नहीं है, ठीक है। और जितनी भी दुनिया में कंपनीज है बड़ी-बड़ी, सभी के साथ यही सबसे बड़ा मेजर चैलेंज है, ठीक है। It will provide breakthrough solutions in the range of sectors like agriculture, energy, climate change, affordable housing and smart cities. तो दोस्तों ध्यान रखना, ये हर जगह पे यूनिवर्सल हो गया आज की डेट में AI। जहां ह्यूमन ब्रेन लगता है वहां पे AI भी लग सकता है, ये समझ लो, ठीक है। जहां भी इंसानी दिमाग लग सकता है वहां पे आर्टिफिशियल ब्रेन भी लग सकता है, Artificial Intelligence भी लग सकता है। क्यों? क्योंकि at the end we are trying to replicate human brain, ठीक है। तो ये चीज जरूर आप ध्यान रखिएगा, जहां भी ह्यूमन ब्रेन लगेगा वहां पे AI को अप्लाई कर सकते हैं।
चलिए अब थोड़ा सा Indo US science and technology forum के बारे में देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो देखो एस्टैब्लिश किया गया था इसको एक एग्रीमेंट के तहत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और यूएस की गवर्नमेंट के बीच में, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक तरफ थी, यूएस गवर्नमेंट एक तरफ थी, और दोनों ने मार्च 2000 में मिलकर के इसको एग्रीमेंट को फॉर्मलाइज किया था, ठीक है। इसके तहत क्या बना, एक ऑटोनॉमस बायलैटरल ऑर्गेनाइजेशन बना जिसको दोनों मिलकर के ज्वाइंट फंडिंग करेंगे, ठीक है। और इसका काम क्या होगा भाई, तो science, technology, engineering, innovation through substantive interaction among government, academia and university industry को प्रमोट करके ये सारी चीज़ें बढ़ावा देना, ठीक है, क्लियर है। साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, इनोवेशन को कैसे बढ़ावा देगा, इंटरेक्ट करवा के गवर्नमेंट को, एकेडमिया को एंड इंडस्ट्री को, तीनों ही तीनों स्टेक होल्डर होते हैं, ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल है, ठीक है। It operates through two bilateral agreements, दो बायलैटरल एग्रीमेंट्स हैं दोस्तों, ध्यान रखना, कौन कौन से, Indo US science and technology forum I U S S T F and United States India science and technology endowment fund, ठीक है। तो देखो ध्यान रखना ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्या करता है बेसिकली पब्लिक गुड के लिए, मतलब जो आपका आर एन डी है वो उसको प्रमोट करता है, ठीक है। ध्यान रखना ये चीज़ कि जो भी ज्वाइंटली डेवलप्ड टेक्नोलॉजी है उसको कॉमर्शियलाइज करके पब्लिक गुड की तरफ आपको बढ़ावा देगा, ठीक है। इसमें देखो department of science and technology, government of India and US department of states are respective nodal department for I U S S T F. तो दोस्तों इस पे एक सवाल बन सकता है आपका, क्योंकि यूपीएससी का एक फेवरेट क्वेश्चन होता है नोडल सेगमेंट से, किस सेगमेंट से, नोडल सेगमेंट से, ठीक है। तो ध्यान रखना ये चीज कि ये 2000 में बना था, बायलैटरल ऑर्गेनाइजेशन है, ऑटोनॉमस बायलैटरल ऑर्गेनाइजेशन है, इसके अंदर दो ट्रीटी हैं, ठीक है, और साथ साथ ये एक तरह से आपका इसमें नोडल एजेंसी कौन सी, ये ध्यान रखिएगा, इंडिया की तरफ से department of science and technology, US की तरफ से है डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट्स, ठीक है। आगे चलेंगे तो अबाउट Artificial Intelligence की अगर बात कर लेते हैं अब थोड़ा सा, ठीक है। तो देखो मैंने बताया ना कि बेसिकली है क्या Artificial Intelligence, जैसे ह्यूमन ब्रेन की आदत होती है सीखने की, ठीक है। एक बच्चा छोटा होता है, वो आजू बाजू को नोटिस करता है और उसके बेसिस पे जो इनपुट मिलते हैं उससे सीखता है, ठीक है। मम्मी को मम्मी ही क्यों कहना है उसको नहीं मालूम है, लेकिन चूंकि उसको मम्मी के, इसीलिए कई बार देखना बच्चे जो अपने पेरेंट्स होते हैं उनको नाम से बुलाने लगते हैं, क्यों? क्योंकि अपने दादा दादी को देखते हैं, है ना, दादा दादी को देख रहे हैं कि मम्मी को नाम से बुला रहा है, पापा को नाम से बुला रहा है, बुला रहे हैं, तो वो भी उनको नाम से बुलाने लगते हैं। फिर उनको समझाना पड़ता है, नहीं ये मम्मी कहिए, इसको पापा कहिए, ठीक है, उनका मीनिंग समझाना पड़ता है। तो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो बेसिकली कंप्यूटर भी ह्यूमन ब्रेन्स को मिमिक कर रहे हैं और उसके बेसिस पे सीखने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अब इसमें कई तरह की टेक्नोलॉजी आ सकती है, न्यूरल नेटवर्क आ सकता है, machine learning आ सकती है, ठीक है, फिर उसके अलावा सेंसर बेस्ड जो डेटा एनालिसिस होती है वो सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो कई सारी चीज़ें, जैसे सेंसर बेस्ड क्या हो जाएगा, आप उसको कोई पर्टिकुलर स्मेल दोगे, ठीक है, बायोनोज आप सपोज करो सजेस्ट करते हो, अगर सिंपल सा एग्जांपल दूँ तो आज की डेट में ग्रास होपर्स के ऊपर, ग्रास होपर्स की नाक जो होती है वो दे आर वेरी सेंसिटिव, ठीक है, तो उसके ऊपर बायो सेंसर्स लगा करके हम लोग कोशिश कर रहे हैं जो एक्सप्लोसिव्स होते हैं उनको डिटेक्ट कर लें, ठीक है। तो ऐसी भी टेक्नोलॉजी चल रही है मार्केट में, ग्रास हॉपर्स जो होते हैं उनका नोज बहुत सेंसिटिव होता है, तो उसको क्यों ना हार्नेस किया जाए, ठीक है। तो आ, बिल्कुल मतलब ये बायोनिक्स का जो फ्यूचर आने वाला है उसमें भी Artificial Intelligence बहुत हेल्प करने वाली है, ठीक है।
ध्यान दो, Artificial Intelligence को अगर हमने डिप्लॉय किया तो नेशनल ग्रोथ रेट 1.3% तक बढ़ सकती है, ठीक है। चलो देखो AI की अगर मैं बात करूं तो देखो क्या है, नेशनल ग्रोथ रेट जो है 1.3% बढ़ा देगी, लेकिन इसका सबसे बड़ा जो डर है that is loss of employment, है ना। और आप देखोगे अगर मैं लॉस ऑफ एम्प्लॉयमेंट बोल रहा हूं तो ये ऐसा विदाउट फैक्ट नहीं बोल रहा हूं। आप देखो यूबीआई, यूनिवर्सल बेसिक इनकम, क्या चीज बोला, यूबीआई, यूनिवर्सल बेसिक इनकम, ठीक है। This was a concept which was expected to come from developing nations, कि भाई डेवलपिंग नेशंस में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पुअर होती है तो they will demand UBI first, क्योंकि भाई मिनिमम लिविंग स्टैंडर्ड तो सबको चाहिए, पूरी दुनिया को चाहिए, है ना। But UBI is being demanded by developed nations now it is, ठीक है। तो आप सोचिए developed nations are demanding UBI, भाई भाई क्यों कर रहे हैं ऐसा? क्योंकि दे ऑल आर फियरिंग कि after deployment of AI their jobs will be lost, ठीक है। There will be huge displacement of humans in industries and machines will take over their job. Even golden collar job जो हम कहते हैं, जो आपका क्या कहते हैं एक नॉच ऊपर होता है मैनेजेरियल या फिर मतलब सर्विस सेक्टर से भी ऊपर होता है, जो आर एन डी वाला जॉब है, वो भी अब AI करेगी, ठीक है। तो एक टाइम ऐसा भी आने का डर है, तो भाई अब कहाँ जाओगे आप, ठीक है। ब्लू कॉलर जॉब कर नहीं सकते, व्हाइट कॉलर जॉब कर नहीं सकते, गोल्डन कॉलर जॉब कर नहीं सकते, है ना। तो अब क्या करोगे? खेती किसानी भी किसान ही कर रहे हैं बेचारे, मतलब इन्हीं लोग कर रहे हैं, है ना। तो सारी जॉब्स जो है वो छुनती छनती चली जाएंगी, ठीक है। एट द एंड क्या होगा, ऐसा एपोकलिप्स वाले मानते हैं, ठीक है, कि AI will take over everything, humanity, ठीक है, ये एपोकलिप्स वाले मानते हैं। जो इसके प्रो हैं वो क्या बोलते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आज तक जब भी मशीनाइजेशन हुआ है, मैकेनाइजेशन हुआ है, फॉर एग्जांपल आप इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन देखिए तो उस समय बहुत सारे रिवोल्ट्स हुए थे। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के टाइम भी बहुत सारे रिवोल्ट्स हुए थे। ऐसे आ, मतलब रिवोल्ट्स का प्रॉपर उदाहरण है जब लोगों ने पूरी पूरी कॉटन मिल्स ही जला दी थी, ठीक है। क्यों? क्योंकि विलेज इकोनॉमी पूरी पूरी ध्वस्त हो गई थी। बट आप देखिए उसके कारण कितना रोजगार पैदा हुआ, कितने सारे लोग गरीबी से बाद में बाहर निकले, है ना। तो हर टेक्नोलॉजी के अपने शुरुआत में डिसरप्शन होता है, हर टेक्नोलॉजी के आने से क्या होता है, शुरुआत में डिसरप्शन होता है, but that should not mean कि वी शुड स्टॉप, ठीक है, डेवलपिंग टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो देखो ह्यूमन AI कोलैबोरेशन की अगर हम बात करें तो पहली चीज क्या है ह्यूमन AI कोलैबोरेशन के जो मतलब प्रो में टर्म्स दिए जाते हैं, पहली चीज इट इज सपोर्टिव, ठीक है। सपोर्टिव मतलब it facilitates, it facilitates human judgement by providing resources such as predictive outputs, ठीक है। कैसे? क्योंकि भाई हमने एक बार समझा दिया सिस्टम को कि भाई क्या कहते हैं ऐसी ऐसी चीजें होंगी तो क्या क्या हो सकता है, तो वो आपका क्या कहते हैं, जैसे डॉक्टर स्ट्रेंज थे ना, डॉक्टर स्ट्रेंज क्या कर रहे थे बैठ करके one more than one lakh fifty thousand कुछ ऐसा, मतलब उन्होंने पॉसिबिलिटीज कैलकुलेट की थी जब थैनोस को हराना था, है ना।
तो उस समय उन्होंने टाइम स्टोन देने से पहले उतनी सारी प्रोबेबिलिटीज कैलकुलेट की थी, है ना, और इसके कारण आयरन मैन को बचाया था उन्होंने केवल। तो वैसी सिचुएशन AI हमारे लिए क्रिएट कर सकता है जब हम अपने इमोशनल बायस से फ्री होकर के AI के डेटा पर रिलाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करने लग जाएंगी, ह्यूमन जजमेंट में एड होगी, ठीक है। रीइमेजिनिंग की अगर हम बात करें तो AI performs activities that go beyond cognitive abilities of humans like large scale genome study in bioinformatics, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, AI को सोने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे ह्यूमन ब्रेन है वो थक जाता है, इमोशनली वॉइड हो जाता है। जैसे हम शेयर मार्केट में जाते हैं तो क्यों कहते हैं जो ट्रेडर्स होते हैं कोशिश करो एक से दो ट्रेड बस लगाओ, उसके बाद आप मेंटली थक जाते हो, इमोशनली थक जाते हो और देयर आर ह्यूज प्रोबेबिलिटी कि आप गलत करोगे, ठीक है। तो ध्यान रखो कि रीइमेजिंग में हेल्प करेगा हमारी, ठीक है। बहुत लार्ज स्केल पे जीनोमिक स्टडीज जो हैं उसमें हमारी हेल्प कर सकता है AI, ठीक है। इसके अलावा ये रिप्लेस भी कर सकता है ह्यूमंस को in potentially harmful situation for humans like rapid system response in nuclear reactors. तो ध्यान रखना जब भी न्यूक्लियर रिएक्टर में कोई ब्लास्ट हो रहा है या कुछ भी ऐसा हो रहा है तो AI will take over और वहां पे ह्यूमंस की एड होगी। हार्मफुल सिचुएशंस में उनको जाना नहीं पड़ेगा, उनको टाइमली इवैक्यूएट भी किया जा सकता है, ठीक है। चलो अब देखो AI की बहुत तरह की टेक्नोलॉजीज हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे पहला जो पार्ट आता है दैट इज सेंस, ठीक है। दूसरा जो पार्ट आता है कॉम्प्रीहेंड, क्या है कॉम्प्रीहेंड, और जो तीसरा पार्ट होता है दैट इज एक्ट, ठीक है। तो देखो सबसे पहले सेंस का मतलब क्या होगा, कंप्यूटर विजन, ऑडियो प्रोसेसिंग। तो ये सारी चीजें क्या है कि जहां भी वो AI बैठा है वो सुन रहा है हर किसी को, सबको देख रहा है। भाई सीसीटीवी कैमरा सबके, इस मामले में कहूंगा ट्रांसेंडेंस आप मूवी देखना चाहिए आपको, ट्रांसेंडेंस, ठीक है, ट्रांसीडेंस होगा मे बी, ठीक है, स्पेलिंग चेक कर लेना, ट्रांसेंडेंस, ठीक है। That movie is literally awesome, जहां पे एक पर्सन अपने ब्रेन को ही कंप्यूटर में अपलोड कर देता है। मतलब ठीक है मैं मानता हूं ऐसा कुछ हो नहीं सकता, बट स्टिल उसके आफ्टर इफेक्ट्स अगर आप देखोगे ना तो दैट इज रियली ऑसम। मतलब जो तरीके से अपने आप को ले जा करके सिलिकॉन वैली एरिया में, डेजर्ट एरिया में अपना पूरा इंडस्ट्री सेटअप करता है सोलर पैनल्स के बेसिस पे, फिर आ, कुछ ऐसे नैनो पार्टिकल्स बनाता है जिसके थ्रू जितने भी डिसेबल्ड पर्सनस हैं सबको ट्रीट करके बेटर कर देता है, है ना। तो हालांकि उसका एक निगेटिव इंपैक्ट भी पड़ता है, जब उस पर लोग रेड करने जाते हैं तो फिर इन्हीं लोगों को यूज़ करके उनको सुपर ह्यूमन बना देता है, खुद को पूरा पूरा रिकंस्ट्रक्ट कर लेता है पर्सन वो, है ना। तो ऐसी कई सारी चीज़ें होती हैं जो कि मतलब पॉसिबल हैं। तो वो किसी को भी कभी भी कहीं पे भी देख सुन सकता था via cell phone, via CCTV camera. अगर AI ऑब्वियसली बात है लगेगा तो वो ऑटो प्रोसेस करेगा ही करेगा, है ना। इसके अलावा नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग अगर हम बात करें तो ध्यान रखना आज की डेट में AI का एक बहुत बड़ा काम ये भी है कि जो लैंग्वेजेस हैं उसको ट्रांसलेट करना, ठीक है। नॉलेज रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, नॉलेज को भी किस तरह से रिप्रेजेंट किया जा रहा है। उसके अलावा machine learning and expert systems, तो अलग अलग एल्गोरिथम भी आज की डेट में AI बेस्ड हो रहे हैं। कुछ ऐसी भी कोचिंग्स हैं जहां पे AI को कोशिश की जा रही है अप्लाई करने में कि फ्यूचर में यूपीएससी के क्या क्वेश्चन पैटर्न होंगे, ठीक है, ऑलरेडी अनप्रेडिक्टेबल है, उसमें भी लोग सोच रहे हैं कि प्रैक्टिकली हम कोशिश कर लें कि आपका क्या कहते हैं, क्या क्वेश्चन पेपर पूछ सकता है, किस टॉपिक से ज़्यादा पूछने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। देखो इलस्ट्रेटिव सॉल्यूशन से मिलता है पहली चीज़ तो, है ना, visual agent, identity analysis, cognitive robotics, speech analysis, recommendation systems, data visualisation, इन सब जगह पे AI का यूजेज कर सकते हो आप, ठीक है। ध्यान रखना, आइडेंटिटी एनालिसिस भी करवा सकते हो, विजुअल एजेंट्स भी, वर्चुअल एजेंट्स भी बिठा सकते हो। आज की डेट में आप देखो बहुत सारे फूड डिलीवरी ऐप्स हैं, फॉर एग्जांपल जोमेटो हो गया, ठीक है, जहाँ पे आज की डेट में आपको वो मैनुअल पर्सन मिलेगा ही नहीं, ठीक है, कंप्यूटराइज रिस्पॉन्स आएगा। आज की डेट में आपका जियो भी कुछ हद तक ऐसा ही कर रहा है, जियो मार्ट कुछ जगह पे, नॉट एवरीवेयर, ठीक है, तो कुछ जगह पे ऐसा है कि कुछ कोशिश कर रहे हैं इन लोग ऑटोमेट करने की, जहाँ पे उनका ह्यूमन रिसोर्स कम से कम हो जाए, ठीक है। चलिए अब देखो सेक्टर स्पेसिफिक यूजेस क्या-क्या हो सकते हैं, ये थोड़ा सा देख लेते हैं, क्योंकि एक बार क्वेश्चन ऑलरेडी आ सकता है, हो सकता है घुमा फिरा के कुछ दूसरे तरीके से आपसे फिर से पूछ लिया जाए। तो देखिए अब आपको सेक्टर वाइज एप्लीकेशन में लेके चलते हैं, ठीक है। Uses of AI in health sector, सबसे पहला कौन सा, हेल्थ सेक्टर, ठीक है। तो हमेशा कोई जरूरी नहीं है दोस्तों आपके साथ नर्स हो सके या हर जगह पे नर्स हो सके, ठीक है। तो आप AI बेस्ड ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स बना सकते हो जो कि आप अपने फेस को स्कैन करो, ठीक है। ये भी ट्रांसेंडेंस मूवी में बहुत प्यार से दिखाया है, ठीक है, कि वो पर्सन के चेहरा देख करके, उसका कलर देख करके उसके इमोशंस और उसके हार्मोनल लेवल को जज कर लेता था, ठीक है। तो ये समझिए आप ट्रेनिंग दे सकते हैं हम AI एंड रोबोटिक्स को, ठीक है। कीपिंग वेल, आप रेगुलर डिटेक्शन कर सकते हो कि भाई आपका क्या पल्स रेट कितना चल रहा है, कैसा चल रहा है, और इन सब चीज़ों के बेसिस पे आप अर्ली डिटेक्शन भी कर सकते हो, ठीक है। डायग्नोसिस तो है ही इसका एक नीश एरिया, डिसीजन मेकिंग में बहुत बड़ा हेल्प कर सकता है, ठीक है, क्योंकि डॉक्टर्स अपने आप में एक ह्यूमन बीइंग है, इमोशनली बहुत ज़्यादा कई बार अटैच हो सकते हैं, वल्नरेबल हो सकते हैं, बट अगर कोई मशीन डिसाइड करेगी तो रिलेटिवली एक सर्टेन क्राइटेरिया होंगे, ठीक है, उसको हम ट्रेन कर सकते हैं उस हिसाब से। इसके अलावा ट्रीटमेंट हो गया, एंड ऑफ लाइफ केयर हो गया, और इसके अलावा रिसर्च हो गया। तो सारी जगह पे आपका बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। इसके अलावा देखिए आप एग्रीकल्चर की अगर मैं बात करूं, हेल्थ सेक्टर की मैं बात कर चुका हूं, एग्रीकल्चर की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला जो एप्लीकेशन है that is for soil care, ठीक है। मिट्टी में क्या-क्या चीज़ें गड़बड़ी हो रही हैं, कौन सी न्यूट्रिएंट डिफिशियंसी है, ठीक है, ये सारी चीज़ों को आइडेंटिफाई करके हमें बता सकता है, ठीक है, based on colour and other processes, ठीक है। इसके अलावा ए आई शोइंग ऐप, ठीक है, शोइंग मतलब बोना, ठीक है, सोइंग, तो to send sowing advisories to farmers on optimal date to show, so मतलब, ठीक है, तो जिस भी दिन बुआई होनी होगी ना, सो करना होगा उनको जो भी, ठीक है, तो उस दिन ये आराम से अपना एडवाइजरी भेजेगा और जो बेस्ट दिन होगा उसको सेलेक्ट करके बताएगा, ठीक है। इसके अलावा herbicide optimization, it will also monitor कि where the weeds are and where are the pest, accordingly it will suggest the farmer that where you should use and how much herbicide और इंसेक्टिसाइड यू शुड यूज, ठीक है। इसके अलावा प्रिसीजन फार्मिंग में भी हेल्प करेगा दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा प्रिसाइज होता है, प्रिसाइज कैलकुलेशंस कर सकता है और इसीलिए रियल टाइम एडवाइजरी भी फार्मर्स को दे सकता है, ठीक है। चलो अब आगे देखो AI का यूज़ क्या है एजुकेशन में, ठीक है। तो सबसे पहले स्मार्ट कंटेंट क्रिएटर क्रिएट करने के लिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इंटरैक्टिविटी बढ़ेगी, ठीक है। जैसे आप देखिए यहाँ पे मैंने स्मार्ट, मतलब मेरी टीम ने स्मार्ट आर्ट बनाया है, राइट। बट आ, यही स्मार्ट आर्ट आपका कहते हैं AI अपने आप भी बना सकता है, ठीक है। एक बार वो प्रोसीजर समझ जाएगा तो ऑटोमेट हो जाएगा। उसके बाद ह्यूमन यूजेज की अपने को मतलब जो रिपीटेटिव टास्क है इसको काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। कुछ जगह पे ऐसा भी अटेम्प्ट किया गया है कि जो मेंस की कॉपी है वो भी AI बेस्ड सिस्टम चेक कर ले, ठीक है। प्रेडिक्टिव टूल की बात करूं तो Microsoft is helping predicting dropouts in Andhra Pradesh. तो दोस्तों देखो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जो कि पॉलिसी मेकिंग में हेल्प करेगा हमारी, ठीक है। तो आप इसको याद कर लीजिए, मेंस में भी कोट कर सकते हैं आप, ठीक है, और इंटरव्यू में भी कोट कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा customized professional development course, for example right to learn by Pearson. तो पियर्सन साहब ने क्या कहा है, राइट टू लर्न एक प्लेटफॉर्म बनाया है जहां पे आप प्रोफेशनल डेवलपमेंट कोर्सेज भी चला सकते हो विथ हेल्प ऑफ AI, ठीक है। अच्छा, using AI in smart cities, दोस्तों ध्यान रखना, आ, वैसे बहुत कम चांस है लेकिन स्टिल राइट टू लर्न किसने लॉन्च किया है, पियर्सन ने लॉन्च किया, किसी गवर्नमेंट एजेंसी ने लॉन्च नहीं किया, ये याद रख लो, अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। चलो usage of AI in smart cities की अगर हम बात करें तो smart parks and public facilities, ठीक है, smart parks and public facilities. पहली चीज तो park maintenance and other operational conditions, ठीक है। इसके अलावा क्या है, कॉस्ट सेविंग पे भी ध्यान दे सकता है along with improved safety and accessibility, ठीक है, क्योंकि हर जगह कैमरे लगे होते हैं, अगर वो कहीं पे भी कुछ भी उल्टा सीधा देखता है तो उसको रिपोर्ट कर सकता है टाइमली बेसिस पे पुलिस को, ठीक है, रादर देन हमें मैनुअल एक पर्सन को टीडीएस काम के लिए नहीं बिठाना पड़ेगा, ठीक है। और इसके अलावा आप खुद सोचिए कि जो AI है ये और भी तरीके से हेल्प कर सकता है। फॉर एग्जांपल जो पार्क में मेंटेनेंस जैसे, तो मेंटेनेंस मैंने ऑल्दो बता दिया आपको, ठीक है। फॉर एग्जांपल पानी कब डालना है, कितना डालना है, किस एरिया में डालना है, टूरिस्ट कब आते हैं कब नहीं आते हैं, इसको भी आपका क्या कहते हैं मैनेज कर सकता है और अकॉर्डिंगली सजेस्ट कर सकता है कि हमें क्या चीज़ आ, किस प्रोपोर्शन में या किस टाइम पे करनी है, ठीक है। इसके अलावा smart homes are not a new concept, ठीक है। तो ह्यूमन एफर्ट को कम करता है। सपोज कीजिए मैं यहाँ पे बैठकर रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, मैं जस्ट रूम से वॉक करूंगा, अपने आप एसी बंद हो जाए, अपने आप क्या कहते हैं जो लाइट्स हैं वो बंद हो जाए, ठीक है, ये कैमरा एंड अदर थिंग्स भी अपने आप बंद हो जाए। मैंने रिकॉर्डिंग का टाइमर सेट किया है कि छः बजे मैं आके रिकॉर्डिंग करूँगा, तो 5:45 पे जज, जज कर ले या मुझे कंफर्मेशन ले ले कि क्या कहते हैं सर आप आ रहे हो या नहीं आ रहे हो, और उसके हिसाब से आपका बात मतलब जो भी लाइट है रूम में या जो कुछ भी वो चालू कर दे, ठीक है। चलो देखो सर्विस डिलीवरी की बात करें, सर्विस डिलीवरी में भी ऑब्वियस ही बात है आज की डेट में grievance redressal through chat bots, ये बहुत कॉमन चल रहा है आज की डेट में और कोशिश की जा रही है, ऑल्दो मुझे पर्सनली पसंद नहीं आया क्योंकि बहुत कंप्यूटराइज टाइप का फील आता है, ठीक है, स्टिल चल रहा है तो ऑब्वियस ही बात है कुछ कुछ बेटर ही होगा। इंटेलिजेंट सेफ्टी सिस्टम्स की बात करें तो इस सेफ्टी सिस्टम में भी है, ठीक है। इसके अलावा अदर यूजेस की अगर हम बात करें तो ध्यान दो यहाँ पे law enforcement, defence, energy, manufacturing, mobility, ये सारी जगह पे आपका AI यूज हो सकता है, ठीक है। आप जहां भी बोलोगे वहां पे AI जा सकता है, मैं बताया ना जहां भी ह्यूमन ब्रेन जा सकता है वहां पे AI जा सकता है, ठीक है। अगर डिफेंस की बात करूं तो आपको पता होना चाहिए इसराइल ने अभी अभी क्लेम किया है कि AI बेस्ड वेपन्स का यूज़ करके हमने जितनी भी टनल थी वो सबको डिस्ट्रॉय कर दिया, कहाँ पे, पैलेस्टाइन में, ठीक है। जो हमास आपका क्या कहते हैं यूज़ करता था अंडरग्राउंड होकर के अटैक करने के लिए, वो सारी हमने AI बेस्ड वेपन के बेसिस पे ब्रेक कर दी, ठीक है। इसके अलावा आप अभी वो भी देख सकते हैं, ऑल्दो वहाँ AI यूज़ नहीं हुआ था लेकिन स्टिल कुछ ना कुछ हद तक machine learning और ये सारी चीज़ें प्रैक्टिसेस स्टार्ट हुई थी। ड्रोन वारफेयर हुआ था अभी अभी, ठीक है। ड्रोन वारफेयर कहाँ पे हुआ था आपका, अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में, ठीक है। तो डेफिनेटली वहाँ भी कहीं ना कहीं कामिकाजे जो ड्रोन्स लगे थे, जिनको सुसाइड बॉम्बर भी कह सकते हो आप, ठीक है, modern form of suicide bombers, तो वो क्या करते हैं, जाके अपने टारगेट को हिट करते हैं और वहीं ब्लास्ट हो गए, खुद भी खत्म हो जाते हैं, ठीक है। तो बहुत सस्ते में मतलब जीत गया था अजरबैजान आर्मेनिया के ऊपर, जबकि आर्मेनिया ने डिसाइसिवली हराया है बहुत छोटी कंट्री होने के बावजूद अजरबैजान को इन द पास्ट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान दो कि आप जब भी AI लगाओगे तो आप सिस्टम को बेटर कर सकते हो, ठीक है, ह्यूमन बायस वहां से हटा सकते हो, डेटा ओरिएंटेड काम कर सकते हो, ठीक है, इस तरह से बहुत सारी चीज़ें चल सकती हैं, ठीक है। अच्छा, अब देखो इंडिया के क्या क्या इनिशिएटिव है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जब भी आपसे सवाल पूछा जाएगा या तो सिग्निफिकेंस पूछा जाएगा या इंडिया के स्टेप्स पे पूछा जाएगा, ठीक है, दो ही चीज़ों में सवाल आ सकते हैं, ठीक है। तो देखो personal data protection bill 2019 to tackle cyber threats and data security. तो सबसे पहले तो ये बिल सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको पास किया जाना चाहिए, जरूरी है। ये लटक रहा है बार बार मतलब हमारे पार्लियामेंट में, जो कि बहुत गलत बात, ठीक है। इसके अलावा आता है आपका नेशनल साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी 2020, जो कि एक safe, secure and resilient cyber space की भी बात करता है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जो आपका AI बेस्ड थ्रेट्स है हमारे पास, ठीक है, कि आप हैक कर लोगे और उसको मॉडिफाई कर दोगे किलिंग मशीन के तौर पे, ये चीज़ नहीं हो पाएगी, ठीक है। Centre of excellence for artificial intelligence was established by NIC. दोस्तों ध्यान रखना, centre for excellence, centre of excellence for artificial intelligence किसने एस्टैब्लिश किया, एनआईसी। दोस्तों देखो ये दोनों तो बहुत नॉर्मल पॉलिसीज हैं, ठीक है, लेकिन जो क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है AI से रिलेटेड, हो सकता है उसमें एक स्टेटमेंट आपका यहाँ से पकड़े और यहाँ पे नीति आयोग या कुछ भी कर सकता है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, प्लीज इस पे आप ध्यान देंगे, ठीक है। Centre of excellence for artificial intelligence किसने बनाया है, एनआईसी ने बनाया है, ठीक है। और ये काम क्या करेगा, तो ऑब्वियसली बात है बहुत जेन्युइन सा है, इनोवेटिव प्रोजेक्ट्स निकालेगा, न्यू AI स्पेस में, मतलब न्यू सॉल्यूशन निकालेगा AI स्पेस में, आ, आपका टेस्टिंग डेवलपिंग सॉल्यूशन के लिए हेल्प करेगा, ठीक है। तो बहुत जेन्युइन सा है, जन, ठीक है।
इसके अलावा है इंड AI, क्या है इंड AI, ठीक है, ये national AI portal of India है। क्या है? National AI portal of India है, और ये ज्वाइंट इनिशिएटिव है किसका किसका? Ministry of electronics and IT and national e governance division and NASSCOM का, ठीक है। समझ में आई बात? ध्यान रखना, तीन लोग मिलकर के इसको स्टार्ट किए हैं, ministry of electronics and IT, इसके अलावा national e governance division and NASSCOM, ठीक है। तो ये प्लीज ये भी ध्यान रखिएगा, यहाँ पे भी गेम खेला जा सकता है। ये इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि सेटअप किए जा रहे हैं, ठीक है, पोर्टल्स हैं अलग अलग तरह के जो कि सेटअप किए जा रहे हैं वर्क करने के लिए, और इस पे सवाल बन सकता है क्योंकि देखो एप्लीकेशन पूछा जा चुका है, ठीक है, एप्लीकेशन एक बार पूछा जा चुका है, ठीक है। इसके अलावा बात करें फ्यूचर स्किल्स प्राइम इनिशिएटिव, ठीक है, फ्यूचर स्किल्स प्राइम इनिशिएटिव ये किसका है? नैसकॉम का है। दोस्तों यहाँ पे भी सवाल पूछा जा सकता है, फिक्की दे दिया सपोज करो यहाँ पे, ठीक है। इसका एम क्या है दोस्तों? फोस्टर करना इकोसिस्टम जहां पे इंडिया का डिजिटल टैलेंट, सॉरी इंडिया का digital talent right set of skills को समझ सके, ठीक है, और remote and self paced learning के थ्रू पढ़ सके, ठीक है। ध्यान रखना, रिमोट मतलब आज की डेट में कोरोना टाइम चल रहा है, ठीक है, तो ऑब्वियस ही बात है घर पे जाओ, घर पे बैठ के पढ़ो। और सेल्फ पेस्ड मतलब भाई जितना समझ में आए एक दिन में उतना पढ़ो, सबकी कैपेसिटी तो बराबर होती नहीं है, सबके पास वक्त भी बराबर नहीं होता है। सपोज करो मैं यहाँ रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, रात को जाके कुछ पढ़ाई कर रहा हूँ, ठीक है, AI की, तो ऑब्वियस ही बात है ना, मैं मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। आप घर पे बैठे हो, आपके पास अभी कोई काम नहीं है, या आप मतलब कुछ दिनों के लिए अभी बेरोजगार हो, अनएम्प्लॉयड हो, तो आप क्या करोगे, पूरे पूरे टाइम बैठ के AI पढ़ रहे हो, है ना। तो सेल्फ पेस्ड लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट हो गई है, ठीक है। Remote and self paced learning क्या, क्या चीज़ है? Future skills prime initiative by NASSCOM, ठीक है। इसी को दे देगा ministry of skill and develop skill development, ठीक है, उसने स्टार्ट किया है तो उसने स्टार्ट किया नहीं है, ठीक है। इसके अलावा ध्यान दीजिए ऐरावत, ये भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, डायरेक्ट ऐसा ही पूछ सकता है कि Airavat recently seen in news is a, ठीक है। अब ऐरावत आप पढ़ते रहोगे, इंद्र जी का क्या कहते हैं हाथी है, ठीक है, नहीं इंद्र जी का हाथी नहीं है, it is India's own AI first compute computer infrastructure, ठीक है। तो AI बेस्ड अगर आपको मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो Airavat is India's own AI artificial intelligence based computer infrastructure है, ठीक है। वहां पे आप जाकर के AI बेस्ड कंप्यूटेशन जो भी करना हो वो वहां पे कर सकते हो, ठीक है। इसमें क्या है, to enable cloud computing for big data analytics with advanced AI processing capabilities, ठीक है। तो AI प्रोसेसिंग कैपेबिलिटीज इस ऐरावत नाम के कंप्यूटर में है और ये क्लाउड कंप्यूटिंग करता है, ठीक है। एक सेंट्रल जगह पे सारा डेटा आएगा और वहां से प्रोसेस होगा, ठीक है। इसके अलावा मेटी जो है इसने कॉन्स्टिट्यूट किया है चार कमिटीज को, ध्यान रखना चार कमिटीज को, ताकि सारे एस्पेक्ट्स को AI के कवर अप किया जा सके और उस पर कुछ ना कुछ पॉलिसी आ सके, ठीक है। तो पहला जो कमिटी है that is committee on platforms and data for AI, ठीक है। इसके बाद है committee on leveraging AI for identifying national missions in key sectors, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं देता हूं, जैसे डीप ओशन मिशन है, ठीक है, हमें समुद्र की गहराइयों को नापना है, ठीक है, जाना है समंदर की गहराइयों में, वहां क्या होगा आप खुद सोचिए, ठीक है, तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ होगी वो AI होगी, क्योंकि कई बार हमारा हो सकता है कॉन्टैक्ट टूट जाए, ठीक है। सैटेलाइट भी जब हम ऊपर भेजते हैं, अगर हम AI बेस्ड सिस्टम भेजें तो हो सकता है वो खुद के डिसीजन वहीं का वहीं ले ले। जो हमारा टाइम लैग आता है, यहाँ से हम भेजते हैं सात आठ मिनट लगते हैं मंगलयान मतलब जहाँ भी जाने में, लूनर मिशन या फिर मंगल पे जाने में, ठीक है, उस सिग्नल को, और उसके बाद फिर वहाँ से वापस आने में ये टाइम बच जाएगा, और वो जो सैटेलाइट है वो मोर सक्सेस रेट के साथ ज़्यादा बेटर तरीके से हमारे साथ काम कर सकता है, कोऑर्डिनेट कर सकता है, ठीक है। तो इवन डीप सी एक्सप्लोरेशन में भी यही चीज़ है, हम स्पेस को ज़्यादा जानते हैं एज कंपेयर टू हमारे डीप सी। अभी रिसेंट में एक बहुत कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट भी आई है कि एलियन स्पेस से नहीं समंदर के नीचे से आए हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली मतलब वो तो कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है, दैट्स टोटली ओके, ठीक है, बट आपको अपने लिए मटेरियल तैयार करना है यूपीएससी के हिसाब से, ठीक है। Committee on leveraging AI for identifying national mission in key sector, ठीक है। इसके बाद आता है committee on mapping technological capabilities, key policy enablers, skilling, reskilling and R and D, ठीक है। और इसके बाद है committee on cyber security, safety, legal and ethical issues. दोस्तों एथिकल इश्यूज सबसे इंपॉर्टेंट है कि सपोज करो AI कॉन्फ्लिक्ट में आ जाता है कि हमें किसको बचाना है, तब किसको बचाया जाएगा, ठीक है। तो एथिकल जो ये इशू है दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा इमर्जिंग फील्ड है। अगर आप एथिकल एक्सपर्ट हो, एथिक्स एक्सपर्ट हो, तो डेफिनेटली आपके लिए फ्यूचर में बहुत सारी जॉब्स हो सकती हैं, ठीक है। बहुत सारी जॉब्स होती हैं, लिटरली मैं बोल रहा हूँ बहुत सारी जॉब्स हो सकती हैं। एकदम एग्जांपल देता हूँ, ड्राइवरलेस कार, ठीक है। अब दोस्तों एक चीज मुझे ये बताइए कि सपोज करो कि एक एक्सीडेंट होने वाला है, ठीक है, AI ने कैलकुलेट कर लिया कि भाई मैं कितना भी ज्यादा ब्रेक लगा लूं कोलिजन होगा ही होगा, ठीक है। अब इसके पास ऑप्शन है कि डाइवर्ट करके एक पर्सन को मार दे या फिर कई सारे लोगों को मार दे, ठीक है, रास्ते में मतलब साइड में खड़े हुए हैं कई सारे लोग, चार पांच लोग हैं, है ना, तो ये कई सारे लोगों को मार दे, है ना, और जाकर के कहीं स्टॉप कर ले, या फिर कोलिजन करके जो ओनर है सिंगल पर्सन इसको मार दे। अब बताओ क्या करना चाहिए AI को, ठीक है ना। तो या तो पांच लोगों को रोड साइड में मार दे सलमान खान की तरफ, मतलब सॉरी, मतलब ऑब्वियस सी बात है, मैं उनका नाम नहीं ले सकता हूँ, गलती से निकल गया, ठीक है। तो स्टिल मतलब आप जानते ही हैं रोड पे मतलब जो भी एक्सीडेंट हुआ था उनको कोर्ट ने बरी कर दिया, तो हम उनको क्रिमिनलाइज नहीं कर सकते अब। तो सलमान खान के ड्राइवर की तरह समझ लो, ठीक है, सलमान खान के ड्राइवर की तरह पांच लोगों को मार दे या फिर सलमान खान जी को मार दे, है ना। तो ये चीज़ आपको जज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ड्राइवरलेस कार के मतलब ये चीज़ एथिकल एक फील्ड बहुत बड़ा खुला है, जो एथिसिस्ट हैं इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। और यूपीएससी में भी आपका एथिक्स आता है तो पढ़ लो, अच्छी बात है, पढ़ लो, ठीक है भाई, काम आएगा, रोजगार है, ठीक है। Key challenges as highlighted by Data Security Council of India DSCI, तो क्या क्या चैलेंजेस आए हैं दोस्तों, ये देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ जो सबसे important, data security and privacy issue issue ठीक है। AI मान लो कल को आ, किस हद तक ह्यूमन डेटा को सिक्योर रखेगा, कल को एथिकल कंसर्न्स भी आते हैं, हैकिंग से भी रिलेटेड चैलेंजेस हैं, क्योंकि मान लो AI को अगर किसी ने हैक कर लिया तो नहीं मालूम कि किस तरफ क्या चीज़ कर देगा। जैसे आज की डेट में देखो पावर नेटवर्क में कई बार हमने देखा है कि चाइनीज ग्रुप्स थे जो कि हैक करके बैठे थे, ठीक है, और ये चीज़ ऑफिशियली कंफर्म की गई है इंडिया के यूनियन पावर मिनिस्टर के द्वारा, ठीक है, कि कुछ ऐसे बग्स थे जो एसिमेट्रिक वेबसाइट्स का यूज़ करके आपका सिमिलर नेम वाली वेबसाइट का यूज़ करके डेटा चुरा रहे थे, ठीक है। अब वहां से अगर वो मतलब फ्लक्चुएशन करेंगे तो पूरी मुंबई के पावर शट डाउन कर सकते थे, ठीक है। हालांकि हमने टाइमली पकड़ लिया और हम बच गए, ठीक है। तो देखो ये data security and privacy issue इस बारे में बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सोचो, आप खुद सोचो ये चीज़ AI के साथ हो जाए, AI को आप हैक करो और बहका दो, दुनिया ऐसे ही खत्म हो जाएगी अपने आप, है ना। इसके अलावा देखो लिमिटेड AI एक्सपर्टीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे पास दुनिया में AI के एक्सपर्ट्स बहुत कम है दोस्तों। As per McKinsey, talent is one of the biggest challenge to AI, no matter how advanced a company's digital platform is. ठीक है ना। तो दुनिया का कोई भी बड़ी से बड़ी कंपनी हो, बेहतरीन से बेहतरीन कंपनी हो, स्टिल उसके पास टैलेंट एक सबसे बड़ा बॉटलनेक है, ठीक है। और इसके बाद है लैक ऑफ इन्वेस्टमेंट। लोग एप्रीहेंसिव है कि फ्यूचर क्या होगा क्या नहीं होगा, इन्वेस्टमेंट इसलिए कम है, ठीक है। और इसके अलावा क्या है, lack of AI and cloud computing infrastructure. AI requires huge storage of data, बहुत ज़्यादा डेटा स्टोरेज चाहिए, और इसीलिए हमने इंडिया ने अपना पहला computing AI based computing system बनाया है, उसका नाम क्या रखा है, ऐरावत। प्लीज़ आप इस सवाल को ध्यान रखेंगे, प्रीलिम्स में सीधा आ सकता है, प्लीज़ आप इसका ध्यान रखेंगे, ठीक है। अच्छा, अब इसके अलावा देखो lack of integrity and ethics, ये दोस्तों बहुत डिफिकल्ट टॉपिक है और बहुत मुश्किल है एग्जैक्टली डेवलप करना, ठीक है, lack of integrity and ethics. अब इसके बाद अगर मैं बात करूं तो सुपर इंटेलिजेंस आता है। Technology is a good servant and bad master. दोस्तों एपोकलिप्स वाली जो कंडीशन है, जो हम हमेशा से हर मूवी की एक थीम रहती है कि भाई हम जब भी AI इस लेवल पर पहुंच जाएगा कि सुपर ह्यूमन बन जाएगा तो ह्यूमंस को सब्जुगेट करने की कभी ना कभी कोशिश करेगा, ठीक है। जैसे एक ये भी कहा जाता है कि किसी कंपनी ने दो AI चैट बॉट्स बनाए और they developed their own language, हमें समझ तक नहीं आ रही भाई उनकी लैंग्वेज क्या है, है ना। तो जब खुद की लैंग्वेज में बात कर रहे हैं, खुद का पावर सोर्स ढूंढने लग जाएंगे, खुद का हर चीज़ करने लग जाएंगे, तो फिर क्या होगा एट द एंड, वो खुद की दुनिया ही बसा सकते हैं, है ना। तो मान चला हम ही गॉड बन जाएंगे, है ना, और AI बोलेंगे इन्होंने हमको क्यों बनाया। जैसे हम कई बार गॉड से पूछते हैं why did you create me, है ना। तो देखो दोस्तों कुछ रिकमेंडेशंस भी हैं। रिकमेंडेशन क्या है, एप्लीकेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, ठीक है। ऑब्वियसली बात है हमें एप्लीकेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर दोनों को डेवलप करना चाहिए, थोड़ा लिमिट में करना चाहिए, थोड़ा धीरे धीरे करना चाहिए ताकि हमें इसके फॉलआउट्स पता चल सकें, ठीक है।
इसके अलावा रेगुलेशन एंड पॉलिसी, ऑब्वियस सी बात है, इसके बिना तो दोस्तों काम ही नहीं हो सकता। मैंने सबसे बड़ा चैलेंज क्या बताया, एथिक्स बताया आपको, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सेफ्टी ऑफ पीपल को इंश्योर करना, ठीक है, protection of privacy for making people aware about this technology and create confidence in people, ठीक है। तो ये लोगों में कॉन्फिडेंस भी क्रिएट करे और साथ ही साथ टेक्नोलॉजी को भी के बारे में लोगों को अवेयर करवाए। इसके अलावा research and development, human resource development, तो ये सारी चीज़ें रिकमेंडेशन में आप लिख सकते हो, बहुत सिंपल सा है। चलो आज का सवाल देख लो, है ना, जो पहले डिस्कस किया था, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, एक्चुअली 2020 का ही सवाल है, ठीक है। इसका आंसर आपका डी है। सारी जगह मैंने बताया ना, कुछ नहीं सोचना है यार। अगर एप्लीकेशन पूछना है तो इन जनरल मैं बोल रहा हूँ सेवेंटी टू एटी परसेंट केस में all of the above answer होगा। इन जनरल बोल रहा हूँ, जब तक एकदम एब्सर्ड ना लगे, ठीक है। ऐसा मत करके आ जाना सर ने बोला है कि भाई सेवेंटी टू एटी परसेंट मतलब आंख मूंद कर मार दिया, ठीक है, क्योंकि अभी भी twenty two thirty percent probability है कि भाई सही नहीं होगा, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। बीस से तीस परसेंट प्रोबेबिलिटी क्या है कि सही नहीं होगा, तो ये चीज़ जरूर ध्यान रखना, ठीक है। तो प्लीज़ ध्यान रखना, all of the above in general application के लिए सही होता है। इन जनरल बोल रहा हूँ, अभी भी मैं बोल रहा हूँ, प्लीज़ कैविएट को नोट करें, ठीक है। तो आपको कई बार जज भी करना है कि आउट ऑफ बॉक्स कुछ तो नहीं दिख रहा एकदम कि जो हो ही नहीं सकता किसी भी तरीके से, मेरा दिमाग कह ही नहीं सकता कि इसको हो जाएगा ऐसा कुछ। I hope you like the session. तो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।